नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका last exam Tricks में, जिस पर हर भर्ती से संबंधित आपको एकदम मतलब ऑफिशियल न्यूज़ उपलब्ध करवाई जाती है। तो देखिए, थंबनेल आपने देख लिया, आज हम बात करने वाले हैं नेहरू युवा केंद्र संगठन NYKS, इसके चल रहे हैं इंटरव्यू। तो आपको इसमें देखो, कल एक मेरा दोस्त था, वो इंटरव्यू दे के आया था, तो उसमें जो लेवल बढ़ाया गया है इंटरव्यू का, वो उसने बताया कि क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए थे और क्या-क्या मैंने बताया। तो वो देखिए आप, कितने मतलब इतना गजब इंटरव्यू हुआ था। देखिए आप, आपको भी ऐसे ही अपना जो तैयार करके जाना है नॉलेज, देखिए। तो सबसे पहले तो उसे पूछा गया कि भैया आपका नाम क्या है, तो उसने बताया कि सर मेरा नाम रवि सहरावत है। तो रवि, तो फिर बोला कि अच्छा ये बताओ रवि का मतलब क्या होता है, अर्थ क्या होता है रवि नाम का। तो उसने बताया कि सर रवि नाम का अर्थ होता है सूर्य। बोला अच्छा अच्छा। तो फिर ये बताओ कि ये जो NYKS है, इसमें के का क्या अर्थ होता है। तो बोला कि सर इसका केंद्र होता है। अच्छा, और एन का? तो बोला सर नेहरू। ये जो क्वेश्चन है ये नॉर्मल क्वेश्चन पूछे गए। फिर उससे पूछा कि भाई अच्छा ये बताओ कि ये जो नेहरू के टाइम कितने जो आक्रमण हुए, जो बाहरी युद्ध हुए थे अपने पड़ोसी देशों के साथ, तो वो कितने हुए थे। तो उसने बताया कि सर एक ही हुआ था, उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, वो चीन के साथ हुआ था। बोला अच्छा, तो पैंसठ वाला कब हुआ था, किसके टाइम हुआ था। तो उसने बताया कि सर पैंसठ वाला लाल बहादुर शास्त्री के टाइम हुआ था, क्योंकि जो नेहरू थे वो उन्नीस सौ चौंसठ में मतलब उन मृत्यु हो गई थी उनकी। बोला अच्छा, मतलब आपका नॉलेज तो बोला कि ठीक है भाई। तो ये बताओ आपने कर क्या रखा है ऐसा। तो उसने बताया कि सर मैंने टेंथ और बारहवीं में पीसीएम थी मेरे पास। बोला अच्छा। बोला आगे? बोले सर आगे मैंने फिर बीए कर ली। तो फिर पूछा कि अच्छा मतलब बारहवीं साइंस से किया आपने, तो फिर आगे बीए क्यों की भाई। तो उसने बताया कि सर मुझे कंपटीशन के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा था, तो सोचा कि भाई बीएससी में टाइम भी ख़राब होगा ज़्यादा, कंपटीशन की तैयारी नहीं कर पाऊँगा, तो मैंने फिर बीए ले ली, तो जिससे कि कंपटीशन की तैयारी चलती रहे। बोला अच्छा अच्छा ठीक है। तो आज तक कैसी तैयारी चल रही है आपकी, आप ये पाँच हज़ार की नौकरी क्यों करना चाहते हैं। तो उसने बोला कि सर मैं एक समाज सेवा करना चाहता हूँ, जो ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं उनको ये मतलब उनको जितनी भी सूचनाएँ हैं, जो जो ये योजनाएँ चल रही हैं उनके बारे में बताना चाहता हूँ। बोला अच्छा ठीक। तो आप ये बताओ आप बीकानेर आए तो कैसे आए थे। तो उसने बोला कि सर ट्रेन से आया था मैं।
बोला अच्छा तो कौन सी ट्रेन से आए भाई? तो बोला कि सर ब्रॉड गेज थी। बोला अच्छा तो ब्रोज जो ब्रॉड गेज होती है उसकी रेल पथ में जो दोनों पटरियों के बीच में दूरी होती है वो कितनी होती है? कितना गजब क्वेश्चन पूछा गया। तो भाई की तैयारी भी अच्छी थी कि बोला सर एक पॉइंट छः सात मीटर होती है। बोला अच्छा बढ़िया। चलो एक चीज़ और बताओ आप कि अभी जो एक कृषि विधेयक आया था, तीन कानून थे उसमें, उनका विरोध हो रहा है जोर शोर से, आप क्या जानते हैं उनके बारे में? तो बोला सर ये कानून है, ये इतना नॉलेज तो सॉरी सर कि मुझे इतना नॉलेज, तो उसने ये बंदे ने मतलब ये भी बोल दिया कि सॉरी सर इतना नॉलेज तो मुझे नहीं है, लेकिन मैं फिर भी कुछ बताऊंगा। मतलब अगर आपको कुछ नहीं आता हो तो आप ये बोल दो कि सॉरी सर मुझे नहीं पता, तो इसका कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो कि सर इसका एक जो उसने पूछा सर ने कि अच्छा ये बताओ कि तीसरा कानून है वो क्या है इसमें? तो इसने बताया कि सर इसमें स्टोरेज के बारे में बोल रखा है कि भाई कितना स्टोरेज आप कर सकते हो, उसके बाद आपको मतलब एक प्रकार से छापा मतलब मार सकते हैं सरकार उस पर। बोला अच्छा ठीक। तो ये बस ये इतने क्वेश्चन पूछे गए। और इसके बाद अगर मैं आपको बताऊं कि आपको डॉक्यूमेंट आपने अगर फॉर्म लगा रखा है तो डॉक्यूमेंट क्या क्या लेके जाने हैं, क्या क्या लेके जाने हैं, तो वो देखिए आप। एक तो आपको अपना जैसे दसवीं बारहवीं और अगर ग्रेजुएशन कर रखी है तो इनकी ओरिजिनल और उनके साथ एक एक फ़ोटोकॉपी लेके जानी है। इसके अलावा आपको मूल निवास लेके जाना है, मूल निवास के जो प्रमाण पत्र है वो लेके जाना है। एक जाति प्रमाण पत्र लेके जाना है O B C S C S T वाला। इसके अलावा अगर आपने कोई स्टेट लेवल पे या फिर नेशनल लेवल पे अगर आपने कोई खेल कोटे से कुछ प्रमाण पत्र आपको है आपके पास तो वो लेके जाना है। एक जो आयु प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र आपका, वही आपका डेट ऑफ बर्थ वो है ये है, तो वो आपको अगर आपने दसवीं में आपके जो जो सर्टिफिकेट है उसमें अगर आपके डेट ऑफ बर्थ है तो वो चल जाएगा आराम से, अगर नहीं है तो फिर अलग से एक आपको लेके जाना पड़ेगा। तो ये बात है दोस्तों। आगे जो भी कोई इंटरव्यू होगा उसकी आपको एकदम बढ़िया तरीके से बताया जाएगा आपको कि कब है और किसका है। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू दोस्तों।